अब जैसे किसी क्वेश्चन में, किसी भी क्वेश्चन में अगर ये दे दिया जाए कि दो बिंदु हैं, जैसे कोऑर्डिनेट हैं, दो कोऑर्डिनेट हैं, एक यहाँ पर है और दूसरा कहीं यहाँ पर है, इसके कोऑर्डिनेट हैं एक्स वन वाई वन और इसके हैं एक्स टू वाई टू। अब इन दोनों बिंदुओं से होकर जाने वाली एक लाइन है, दो बिंदुओं से जाने वाली कोई रेखा है, उसका समीकरण कैसे बनता है ये देखना है। तो देखिए अब इसमें दो सवाल पैदा होते हैं, एक ये कि दो बिंदुओं से जाने वाली लाइन का आवर्धन क्या होगा, m क्या होगा, उसका स्लोप क्या होगा। तो देखिए यहाँ से ये स्लोप होता है, ये एंगल बनेगा, लेकिन गिवन तो केवल इतना ही है। तो m निकालने के लिए ही एक फार्मूला बन जाता है कि स्लोप निकालिए दो बिंदुओं का को मिलाने वाली लाइन का, ये समीकरण एक सवाल बनता है और समीकरण बनाना दूसरा सवाल बनता है। दो बिंदु हैं, उनको मिलाने वाली रेखा का स्लोप क्या होगा, ये क्वेश्चन बनता है। तो देखिए इसमें होता है y two minus y one upon x two minus x one, और कहीं कहीं पर कोई कोई बच्चा आगे पीछे भी कर सकते हो, माइनस कॉमन ले लो, तो y one minus y two upon x one minus x two, ये m की वैल्यू है। और यहाँ पर अगर एंगल पूछ लिया जाए तो m क्या होता था, tan theta होता था।
Tan theta
Tan theta is equal to y one minus y two upon x one minus x two.
one minus y two.
इस तरीके से थीटा की वैल्यू भी आप निकाल सकते हैं कि एक्स एक्सिस के साथ ये लाइन कितने डिग्री का एंगल बनाएगी। अब इस लाइन की इक्वेशन बनाना हो, समीकरण बनाना हो तो कैसे बनती है? बस समीकरण तो आपको पता है, y is equal to m x plus c, ये होता है। तो ये तो यहाँ से यहाँ तक ये c है। अब m की जगह पर ये डाल देना है, y is equal to y one minus y two upon x one minus x two, ये c, यहाँ पर x y जो मैंने यूज कर लिया है नेम की वजह से, लेकिन यहाँ पर एक परमानेंट x होता है जो इक्वेशन में होता है वो वाला है, ये कोऑर्डिनेट है ये, और ये x समीकरण वाला है, इसको जरा ध्यान रखिएगा, और प्लस c, और ये y is equal to m x plus c। इस तरीके से ये समीकरण आपको मिल जाएगी, m की जगह पर ये लिख देना है। और आगे देखिए, अगर किसी बच्चे ने एक ऐसी लाइन खींच दी जो दोनों एक्सिस को काट रही हो, ऐसे कोई लाइन है और किसी बच्चे ने ऐसे काट दिया, तो अब देखिए ये यहां से यहां तक अगर हम इसको ए डिस्टेंस ले लें और ये यहां से यहां तक हम बी डिस्टेंस ले लें, तो या इसको ए ले लें और इसको बी ले लें, जो भी ले लें, तो इसके लिए बनता है x upon A plus y upon B is equal to one. दो लाइनों को, दोनों एक्सिस को काटने वाली, दोनों एक्सिस को इंटरसेक्ट करने वाली रेखा का समीकरण ये होता है। कहां पर काटती है लाइन उसके कोऑर्डिनेट में देखें, जैसे जीरो पर थ्री, तो जीरो एक्स है, थ्री पर काटेगी तो ये डिस्टेंस थ्री आ जाएगी, ये जीरो पर थ्री, ये बी की वैल्यू थ्री आएगी, यहां पर एक्स की वैल्यू काउंट होगी। और इस तरीके से जैसे क्वेश्चन बन करके आएंगे कि कोई लाइन है एक्स एक्सिस पर थ्री की डिस्टेंस है तो कहां काट रही है, तो एक्स थ्री और काटने वाला पॉइंट वाई जीरो होगा, यहां जीरो है। इसी तरह इस पर काट, जहां पर काटती है जिस एक्सिस को उसी एक्सिस की वैल्यू होगी और दूसरे एक्सिस की वैल्यू नहीं होगी। जैसे ये कहां पर काट रहा है तो एक्स जीरो होगा और वाई में जो भी है थ्री फाइव जो भी आ जाए वो आएगा। तो ये वाई एक्सिस है तो वाई की वैल्यू देखिए निकल रही है, एक्स एक्सिस है एक्स की वैल्यू निकल रही है और दूसरे की वैल्यू जीरो हो जाती है। जहां पर काटती है लाइन वहां पर जिस एक्सिस को काटती है उसके दूसरे वाले की वैल्यू जीरो होती है। एक्स को काट रही है तो वाई जीरो होगा, वाई को काट रही है तो एक्स जीरो होगा। इस तरीके से दोनों लाइनों को काटने वाली समीकरण इस तरीके से बनती है। इसको भी ध्यान दें, पढ़ें, समझें, शेयर करें, लाइक करें। धन्यवाद।